जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल एग्जाम फतेह 2.0 में। देखिए, एक बहुत ही अच्छी खबर यहां पर आ चुकी है जिसका आप सभी लोग इंतज़ार कर रहे थे कि 10 दिसंबर से ssc gd के फॉर्म शुरू हो गए, तो वो 10 दिसंबर से शुरू होने के बजाय और जल्दी ही शुरू हो गए। 27 अक्टूबर से आपके फॉर्म शुरू हो चुके हैं, ठीक, ssc gd के। वैकेंसी कितनी है, आयु में भारी छूट इस बार मिली है जनरल वालों को, कंप्लीट जानकारी मैं दूंगा और उसके अलावा सिलेबस पैटर्न में भी कुछ चेंजेस किया है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और परीक्षा कब तक है, देखिए जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि डेट कब से शुरू है, 27 अक्टूबर से 30 नवंबर तक फॉर्म भरे जाना शुरू हैं। उसके बाद आपकी जो परीक्षा होगी वो 2023 के जनवरी में होगी, यानी कि लगभग आपके पास सिर्फ 2 महीने का समय है। साथियों, आप लोग ssc gd की तैयारी कर रहे हो तो ssc gd में जो भी 2021 में जितने भी पेपर हुए थे सभी का सोल्यूशन के साथ आपको किस प्रकार से सोल्यूशन मिलेगा, ये जितनी भी शिफ्ट देख रहे हो सभी शिफ्ट्स का यहाँ पर आपको सोल्यूशन मिलेगा। किस तरह से मिलेगा, इस प्रकार से मिलेगा, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो भाई, ठीक है। इस प्रकार से आपके लिए सोल्यूशन मिलेगा सभी शिफ्टों का बहुत ही आसान भाषा में। और इस बार देखिए जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो मैं आपको बता दूं, या तो हो सकता है डिक्टो यहाँ से प्रश्न उठा लिया जाए, या जो प्रश्न उठाया जाएगा ना वो प्रश्न से संबंधित प्रश्न उठाया जाएगा। जैसे कि ये प्रश्न पूछा गया था 2021 में, लेकिन इससे यहाँ पर जो सोल्यूशन लिखा है 2 से 3 प्रश्न बनेंगे इसके संबंध में, इससे संबंधित 2 से 3 प्रश्न बनेंगे। हो सकता हो यहाँ से भी प्रश्न उठाया जा सकता है, यहाँ से भी उठाया जा सकता है, यहाँ से भी उठाया जा सकता है। तो इसलिए ये पीडीएफ आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये पीडीएफ जो है मेरे ख्याल से अभी आज से ही लॉन्च की जा रही है, इसलिए इसकी कीमत जो है मात्र 25 रुपीज़ रखी गई। 25 रुपीज़ में आप बर्गर, पिज़्ज़ा ये सब मतलब मोमोज खा लेते होगे, तो 25 रुपीज़ कोई बड़ी कीमत नहीं है। तो अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी उसका लिंक है, वहाँ से जाकर आप सभी लोग ले सकते हो। अगर आपको नहीं करना तो आपको गूगल में ये सर्च करना है एग्जाम फतेह, ठीक है, exam Fateh dot in dot net. तो यहाँ से जाकर आप सभी लोग पीडीएफ ज़रूर ले लीजिएगा। जो जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो मैं आपको बता दूं। वैकेंसी कितनी है सबका सवाल होता है। आप लोग यहां पर देख रहे होंगे बीएसएफ के लिए दस हज़ार चार सौ सत्तानवे हैं, सीआईएसएफ के लिए 100 हैं, सीआरपीएफ के लिए 8,911 हैं। उसी प्रकार आप लोग देख सकते होंगे टोटल वैकेंसी की अगर बात करें तो 24,205 यहाँ पर वैकेंसी है। <clears throat> उसके बाद ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि आयु में छूट कितनी मिली है। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो कि 18 से, मैं आपको आसान भाषा में बता दे रहा हूँ, देखिए जनरल वालों की अगर बात करें तो जनरल वालों के लिए 18 से 23 वर्ष ली जाती थी, लेकिन कोरोना की वजह से इसमें 3 साल और कर दिया गया है, यानी कि अब जो 18 से 26 वर्ष के हैं वो भी जनरल कैटेगरी के 26 वर्ष तक के हैं वो भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और अगर मैं अभी आपको वो भी बताऊंगा कि कब तक, ठीक है, एज काउंट कब से होगी। उसके अलावा अगर हम लोग बात करें जो ओबीसी का बंदा था उसके लिए भी 18 से 23 साल थी, लेकिन यहाँ पर 3 साल कोरोना की वजह से छूट दे दी गई और इनको 3 साल तो हमेशा ही छूट मिलती थी। तो इस प्रकार 29 वर्ष तक यहाँ पर ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं 18 से। एससी एसटी की बात करें 5 वर्ष तो छूट दी जाती थी और आपकी 3 साल कोरोना की वजह से दी गई है, तो ये भी लगभग 31 होगा मेरे ख्याल से। अब सुनिए आसान भाषा में और।
18 से 23 ईयर एज ऑन 1 जनवरी 2023 candidate should not have been born earlier than, यानी कि जो जनरल वाला कैंडिडेट है उसका जन्म 2 जनवरी 2000 से पहले नहीं होना चाहिए। लेकिन जो अगर तीन साल का इसमें एज रिलैक्सेशन मिला है, ये भी हम जोड़ दें तो वो डेट क्या हो जाएगी, 2 जनवरी 2000 से डेट घटकर 2 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे हो जाएगी। यानी कि अब आप ये समझिए कि अगर आपका जन्म 2 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले हुआ है तो आप फॉर्म नहीं भर पाओगे, 2 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे या 2 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद हुआ है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगला देखिए, अगला ठीक है, जो क्वेरी है लोगों की, ये एनसीसी का आप लोग देख सकते हो कि जो भी ग्रेड है, सी ग्रेड पर पाँच परसेंट मिलेगा एग्जामिनेशन का, बी ग्रेड पर, बी सर्टिफिकेट पर तीन परसेंट का और ए सर्टिफिकेट पर आपको दो परसेंट का मिलेगा फ़ायदा। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर बात आ जाती है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की। आप सभी को पता है चार सब्जेक्ट पहले भी आ रहे थे और चार सब्जेक्ट अभी भी आ रहे हैं, लेकिन पहले ये 25-25 क्वेश्चन आते थे, लेकिन अब 20-20 क्वेश्चन आएँगे। आप लोग देख रहे होंगे नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं, 20-20 क्वेश्चन है। अब यही एक क्वेश्चन जो है वो दो नंबर का, यानी कि 20 क्वेश्चन 40 नंबर के हो गए, ये भी 20 क्वेश्चन 40, ये भी 20 क्वेश्चन 40 नंबर के और 20 क्वेश्चन 40 नंबर के हो गए। तो कुल मिलाकर आपके लिए ये 200 नंबरों का टेस्ट होगा, जिसमें 100 प्रश्न आपको दिए जाएँगे, समय आपको दिया जाएगा मात्र 60 मिनट। तो समय थोड़ा सा थोड़ा सा ठीक है, समय ठीक ठाक है, लगभग कम भी नहीं है, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो नेगेटिव मार्किंग बड़ी ही भयानक है, पॉइंट फाइव जीरो की नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। सिलेबस में नहीं चेंजेस किया गया है, लेकिन सिलेबस पैटर्न में चेंज किया गया है। ये आपका सिलेबस है जो पहले पूछा जाता था, वही आपका सेम डिक्टो यहाँ पर सिलेबस है, ठीक है। ठीक है, तो इस बार देखिए मौका बहुत ही अच्छा है और समय आपके पास है नहीं, लगभग लगभग 60 दिन आपके पास समय शेष बचा हुआ है। तो इन 60 दिनों में सारा कुछ छोड़कर अपनी पढ़ाई को आप समय दे दीजिए, आपकी सीट पक्की हो जाएगी। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि जो इनका मकसद था, ठीक, अब ये बहुत ही जल्दी इस प्रोसेस को कंप्लीट करवाना चाहते हैं, क्योंकि 2024 में इनको जवाब भी देना है। तो 2024 से पहले पहले यानी कि 2023 में इसकी भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी और 2023 के एंड तक ये लोग ट्रेनिंग पर भी चले जाएंगे, मेरा ऐसा ख्याल है, ठीक है। क्योंकि ये मार्च में सुन रहे थे पहले एग्जाम होगा, लेकिन अब मार्च में ना होकर ये दो महीने पहले हो गया है, दो महीने पहले हो जाएगा, जनवरी महीने में आपका जो है वो परीक्षा हो जाएगी। तो जनवरी माह को समझ कर ही, ठीक है, ध्यान दीजिए। अब कुछ लोग सोचेंगे परीक्षा टल सकती, तो परीक्षा टलने का सिर्फ एक चा-, एक परसेंट चांसेस और परीक्षा ना टलने के निन्यानवे प्रतिशत चांस है। तो आप निन्यानवे प्रतिशत चांसेस को देखिए और आप सभी लोग इस चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें होंगी आपके ssc gd के लिए, जो भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर बार बनते ही बनते हैं परीक्षा में, वो भी आपको इस चैनल पर कराई जाएंगी, ठीक है। और आप सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए।